अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, इस सेशन में हम मनी और Mission Related Models में External Social Enterprise Model पर बात करेंगे। आपकी स्क्रीन पर जो डायग्राम है, एक नज़र देखने से आपको समझ आ जाएगी कि इसमें सोशल प्रोग्राम यानी स्क्वायर और एंटरप्राइज एक्टिविटी यानी ट्रायंगल बिल्कुल अलग-अलग हैं। ना तो पहले मॉडल की तरह, एम्बेडेड मॉडल की तरह वो एक दूसरे में इकट्ठे हैं, जुड़े हुए हैं, एक दूसरे के अंदर शामिल हैं, ना ही इंटीग्रेटेड मॉडल की तरह वो कुछ हिस्सा या स्पेस शेयर करते हैं। एंटरप्रेन्योरियल एक्टिविटीज़ अलग हैं, सोशल प्रोग्राम्स अलग हैं। एक्सटर्नल फैक्टर्स जो हैं वो आप इसमें कंट्रीब्यूट करते हैं। इस मॉडल में अमूमन जो सोशल एंटरप्रेन्योरियल एक्टिविटीज़ हैं वो फंडिंग जनरेट करने के लिए अलग से की जाती हैं। एक सोशल एंटरप्राइज है, उसका एक Mission है, वो हेल्थ हो सकता है, वो एजुकेशन सर्विसेज हो सकता है, वो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन हो सकता है, कोई भी Mission, कोई भी सोशल कॉज जो ऑप्ट उन्होंने किया हो, लेकिन उसको अचीव करने के लिए, उसको अकम्प्लिश करने के लिए जो एक्टिविटीज़ हैं वो फंड कहाँ से होंगी, इस चीज़ को इंश्योर करने के लिए सोशल एंटरप्राइज एक नई ऑर्गेनाइजेशन, एक नई बॉडी कायम करता है which is external to its social mission, जिसका ज़रूरी नहीं है Mission से कोई ताल्लुक हो, बल्कि टोटल जो मकसद होता है वो रेवेन्यूज़ जनरेट करना, प्रॉफिट अर्न करना, एक कॉन्टीन्यूस फंडिंग स्ट्रीम क्रिएट करना होता है, जिसके ज़रिए से सोशल एक्टिविटीज़, सोशल प्रोग्राम को फंड किया जा सके। बाज़ औक़ात, बाज़ सिचुएशन में हो सकता है कि जो नई एंटिटी क्रिएट की जाए, जो फॉर प्रॉफिट बिजनेस क्रिएट किया जाए, वो रिलेटेड हो Mission से, लेकिन ज़्यादातर जो फोकस है वो एक तरह से आप कह सकते हैं बिजनेस सेवी एंटरप्रेन्योर जो है उसका प्रॉफिट कमाने के ऊपर होता है। बिल्कुल उसी तरह जैसे कंपेटिटिव मार्केट के अंदर कोई भी और बिजनेस है जो अपना प्रॉफिट मैक्सिमाइज़ करना चाहता है और फिर वो अपना प्रॉफिट अपने पर्पसेस के लिए यूज़ करता है। फ़र्क सोशल एंटरप्रेन्योर का यहाँ पर सिर्फ इतना है कि जो वो प्रॉफिट अर्न करने के लिए बिजनेस करता है, जो एंटरप्रेन्योरियल एक्टिविटी करता है, उससे जो प्रॉफिट्स आता है उससे वो अपने सोशल Mission को आगे बढ़ाता है, सोशल इम्पैक्ट क्रिएट करता है। कहने का मकसद ये नहीं है कि जो बिजनेस एक्टिविटी है वो उसका कोई सोशल पर्पस नहीं हो सकता, या वो खुदा न खास्ता एंटी सोशल हो सकती है, या उसका कोई सोशल इम्पैक्ट नहीं होगा।
चूँकि Social Enterprise है और उसकी ये सब एंटिटी है जो कि बिजनेस एक्टिविटी है, तो डेफिनेटली वो अपनी नेचर में सोशल होगी, उसकी एक सोशल वैल्यू होगी, उसका अपना सोशल इम्पैक्ट होगा, लेकिन मेन पर्पस या फोकस जो है वो चूँकि प्रॉफिट है और वो प्रॉफिट एक्चुअली जाके जो सोशल कॉज है उसको अचीव करने के लिए इस्तेमाल होना है, इसलिए entrepreneurial activity is external to the social mission of the social enterprise. Thank you.